हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम करने वाले हैं, देखेंगे हम आज के अपने इस रीडिंग में कि आपके जो पार्टनर हैं वो आज सुबह सुबह आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं, ठीक है, सोच रहे थे आपके बारे में। ठीक, रीडिंग का टॉपिक हमारा यही रहेगा। टोटली हम देखने की कोशिश करेंगे कि आपके पार्टनर की जो फीलिंग्स हैं या कहें तो वो क्या सोच रहे थे, डीपली क्या सोच रहे थे, वो हम देखेंगे। ओके, सो ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग एक जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव है, timeless रीडिंग है, इस बात का ख्याल रखना है। चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट, देखते हैं कि क्या कार्ड्स बताते हैं हमें आपके बारे में। ओके, प्लीज़ मुझे गाइड करें यूनिवर्स, एंसेस्टर्स। ओके, प्लीज़ मुझे गाइड करें यूनिवर्स। ओके, प्लीज़ मुझे गाइड करें। ओके, देखते हैं cards. Queen, sorry, king of wands, the star, okay, the tower, okay, ace of cups का कार्ड है, okay, the lovers, okay, the high priestess. Bottom of the deck है पेज ऑफ पेंटिकल्स। आपके और आपके पार्टनर के बीच का सबसे बड़ा डिफरेंस दिख रहा है एज, एज गैप दिख रहा है। ऐसा लग रहा है जैसे <clears throat> एक चीज़ें तो यहाँ पे काफ़ी क्लियर है कि आप दोनों के बीच में गहरा प्रेम है, आप दोनों के बीच में काफ़ी ज़्यादा गहरा प्रेम है, चाहे आपके पार्टनर आपसे सेपरेट ही क्यों ना हो, बट यस ये जो पर्सन है आपसे प्यार बहुत करते हैं, ठीक है, आपसे प्यार बहुत है इस पर्सन को। और इस पर्सन के दिल में जो आ, कहते हैं ना कि ट्रू फीलिंग्स होना, सो यस आपके पार्टनर के दिल में है वो true feelings, true emotions, true energy काफ़ी क्लियर दिखाई देती है यहाँ पे।
देखिए यहाँ पे काफ़ी क्लियर है द द टावर का कार्ड। अचानक से आप दोनों के बीच में आ, वो जो प्यार है, जो मोहब्बत है, या कहें तो अचानक से जो आप दोनों के बीच में अलगाव है, अचानक से आप दोनों ही अलग हो जाते हैं, तो वो चीज़ें मुझे काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रही हैं, काफ़ी ज़्यादा। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो प्यार, वो मोहब्बत है ना, वो दिखाई दे रही है। और ऐसा मुझे फील हो रहा है कि अचानक से आप दोनों अलग हो गए हैं, अचानक से। <clears throat> ठीक है, ये किसी और की प्री प्लानिंग हो सकती है, बट आप दोनों के बीच में अचानक से रिलेशनशिप में इतनी गड़बड़ हो गई है कि मतलब उतनी गड़बड़ आपने एक्सपेक्ट नहीं की थी, उतनी ज़्यादा गड़बड़ हो गई है। इस रिलेशनशिप में बहुत ज़्यादा टाइम जो है क्रिटिकल चल रहा है, लाइफ में जो भी चीज़ें चल रही हैं बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक चल रही हैं, लाइफ में चीज़ों का सामना, रिलेशनशिप का, बहुत सारी कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो कि अनएक्सपेक्टेड तरीके से हो रही हैं। ठीक है, यहाँ मुझे ये भी फील होता है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच का जो नो कॉन्टैक्ट जोन है, ये जिस भी कारण से आया है, निगेटिविटी की वजह से आया है या किसी और के इन्फ्लुएंस करने की वजह से आया है, आपके पार्टनर को भली भांति समझ में आ रहा है, भली भांति इनको समझ में आ रहा है कि क्या है क्या नहीं है, कैसे है कैसे नहीं है। बहुत सारी चीज़ें जो है ना, ये जो पर्सन है फील करते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके पार्टनर को आपसे जो प्यार है, जो मोहब्बत है, जो एक जो एक अटैचमेंट है ना, वो अटैचमेंट कहीं ना कहीं जो कहते हैं ना कि ख़त्म हो रही है या ख़त्म होगी, है ना, वही अटैचमेंट जो है ना यहाँ पे मुझे नज़र आ रही है। ठीक है, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो भी है, जैसा भी है, ठीक है, काफ़ी अनएक्सपेक्टेड तरीके से आपके पर्सन आपसे दूर हो गए हैं। ठीक, यहाँ पे आप कहीं ना कहीं ट्राई भी कर रहे हो न्यू बिगनिंग करने की, तो भी आपके पार्टनर की तरफ से कोई न्यू बिगनिंग नहीं आ रहा है। कुछ ऐसा दिख रहा है जैसे कि कहते हैं ना कि प्रॉब्लम का साथ, प्रॉब्लम के साथ है ना आना, लाइफ को पूरी तरीके से डिस्टर्ब कर जाना, वो एनर्जी भी फील हो रही है मुझे यहाँ पे। आपके और आपके पार्टनर के बीच की एनर्जी ऐसी है कि मतलब अनएक्सपेक्टेड है, ये जो भी चल रहा है ना ये अनएक्सपेक्टेड है, और अनएक्सपेक्टेड हो करके लाइफ को हम आ, कहते हैं ना कि समझते हैं। ठीक है, तो वही चीज़ें मुझे यहाँ पे आपके भी कार्ड्स में नज़र आ रहा है। आपके पार्टनर एक न्यू बिगनिंग करने की चाहत में थे आज सुबह सुबह, जैसे कि आपको कॉल करना, मैसेज करना, अचानक से वो भी अचानक जिस तरीके से ये पर्सन चले गए है ना, अचानक से ही इनका मन हो रहा था कि आपके तरफ ये पर्सन आए, आपसे बातें करें या आपसे जो है ना रिकनसाइल करें। ठीक, मुझे यहाँ पे ये भी दिख रहा है कि आपके पार्टनर को बहुत याद आ रही है आपकी, बहुत ज़्यादा याद। ऐसा लगता है कि यादें जो है ना आपके पार्टनर को जो है आ, यादें जो है आपके पार्टनर को आपके तरफ खींच ही लेती हैं, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आप दोनों की यादें जो है ना, आप दोनों की बातें जो है ना, बहुत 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 ज़्यादा बहुत ज़्यादा बहुत ही ज़्यादा जो है ना अट्रैक्ट कर रही हैं, ठीक है। आपको भी अपने पार्टनर की याद आ रही है और आपके पार्टनर को भी आपकी याद आ रही थी आज सुबह सुबह। बहुत सारे लोग अपने इनर वॉइस की बातें मानते हुए दिखाई दे रहे हैं, यानी कि अपने मन की सुनते हुए दिखाई दे रहे हैं। मन की सुन करके इस रिश्ते को आगे बढ़ाने के लिए भी है ना स्टार्ट करना चाहते हैं। मैं देख पा रही हूँ कि मन की सुन करके इस रिश्ते में एक न्यू बिगनिंग करना ज़रूरी है, ऐसी मुझे एनर्जी फील हो रही है। ऐसा मुझे दिख रहा है कि आप दोनों अपने अपने मन की, या कहें तो आप दोनों के मन में जो भी चीज़ें हैं, जो भी बातें हैं, जो भी एनर्जीज़ है, है ना, कनेक्ट करने की चीज़ें जो है ना मुझे नज़र आ रही हैं। मुझे ऐसा दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में बहुत सारी कुछ चीज़ें हो सकती हैं, बहुत सारी बातें हो सकती हैं, लेकिन वही है कि लाइफ को थोड़ा सा मतलब एक होता है ना कि समझ में नहीं आना, एडजस्ट करना, है ना, वो चीज़ें मुझे नज़र आ रही हैं। थोड़ी सी ऐसी एनर्जी है जो कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में एक बहुत ही प्यारा सा खूबसूरत सा रिलेशन बनना ज़रूरी होता है, तो वो बन रहा है, रिलेशन बन रहा है, ठीक है। कहीं ना कहीं मैं देख पा रही हूँ कि आप दोनों के बीच में जो भी ऑब्स्टिकल्स हैं, जो भी प्रॉब्लम्स हैं, कहीं ये थोड़ा सा एक होता है ना कि थोड़ा सा जो एक प्रॉब्लम होता है ना कि चीज़ें जो है ना यहाँ पे अचानक अचानक हो रही हैं और अचानक अचानक होने की वजह से यहाँ पे रिलेशनशिप ऐसे अवस्था में आ पहुँचा है, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है। यहाँ पे जो जो दिख रहा है कि पैशन है ना, आपके पार्टनर के अंदर मुझे पैशन दिख रहा है, आपके पार्टनर के अंदर वो एनर्जी दिख रही है कि जैसे कि ये पर्सन काफ़ी पैशनेट हैं, काफ़ी ज़्यादा पैशनेट हैं और काफ़ी एक जो कहते हैं ना कि पैशन इतना ज़्यादा है, इतना ज़्यादा है कि आ, मतलब अब जो है आपसे दूर रहना इस पर्सन की एनर्जी के अनुसार से लगता है कि नहीं हो पाएगा, है ना। हम दोनों एक दूसरे से दूर नहीं रह पाएंगे, हम दोनों एक दूसरे से दूर कैसे रह सकते हैं, ये भी इस पर्सन की एनर्जी में फील हो रहा है मुझे। देखिए आपके पार्टनर अब जो है दूरियों को बर्दाश्त तो बिल्कुल भी नहीं कर पा रहे हैं, इसके लिए ये पर्सन होपफुल है, काफ़ी होप रखा है इस पर्सन ने, काफ़ी होप रखा है इस पर्सन ने और जानते हैं ये पर्सन कि इनकी होप जो है ना इनको कुछ ना कुछ देगी ज़रूर, यानी कि इनकी होप ऐसे ही नहीं है कि आपसे आ, मतलब ऐसे ही नहीं जुड़ गई है, इनकी होप आपसे जुड़ी है। रियलिटी है ये कि ये पर्सन जो है ना आपसे जुड़कर आपसे मतलब एक रिकनसाइल करना चाहते हैं आपके पार्टनर आपके साथ, ठीक है। तो वो एनर्जी मुझे फील हो रही है आपके कार्ड्स में। ओके, मुझे गाइड करें यूनिवर्स, एंसेस्टर्स, प्लीज़ मुझे गाइड करें। Okay okay, ठीक है, तो यहाँ पे है three of swords, queen of wands, okay, knight of pentacles,
Unknown caller.
okay, just a minute. So yes, यहाँ पे बेल बजी है और, uh, मुझे लगता है कि आपकी भी, आपका भी कॉल आने वाला है क्योंकि रिंग कॉल की थी। सो यस, कोई कोई कॉल, ये देखो।
Unknown caller.
<laughs> ओके, सो यस, कॉल आने वाली है आपकी। मुझे जहाँ तक लगता है ना, आप लोग, आप लोगों का कॉल आने वाला है। ओके, प्लीज़ मुझे गाइड करें। Five of swords, hierophant and है मेरे पास यहाँ पे एट ऑफ स्वॉर्ड्स। ठीक है, बॉटम ऑफ द डेक है यहाँ पे टेम्परेंस की एनर्जी। सो यस, आपकी एनर्जी मुझे नज़र आ रही है कि आप बहुत पेन में हो। देखो, आप अपने आप को ब्लेम कर रहे हो, आप अपने आप को कहीं ना कहीं तकलीफ़ में देख रहे हो, कहीं ना कहीं पेन में देख रहे हो। ऐसा लगता है जैसे कि आपके अंदर की जो तकलीफ़ें हैं, सॉरी, आपके अंदर की जो तकलीफ़ें हैं, आपके अंदर का जो पेन है, वो कोई और नहीं देख पा रहा है। आप बहुत लाचार, बहुत ज़्यादा लाचार, बहुत ज़्यादा जो है एक होता है ना कि सही तरीके से चीज़ों को नहीं देख पाना, रिलेशनशिप को सही तरीके से नहीं देख पाना, क्या होगा क्या नहीं होगा, कैसे होगा कैसे नहीं होगा, इन सारी चीज़ों के बीच में आपका मुझे दिख रहा है बहुत ज़्यादा एक, कहते हैं ना कि लाइफ में थोड़ा सा रुकावटें है ना, वो देखना। सो ये एनर्जी मुझे फील हो रही है आपके और आपके कार्ड्स में। ठीक, आपको बहुत पेन हो रहा है अंदर ही अंदर, जैसे कि जिसे कहते हैं ना कि बेचैनी होना, है ना, बेचैनी होना। और ऐसा लगता है जैसे कि होता है ना कि five of swords, five of swords की एनर्जी, यानी कि आप दोनों के बीच में जितनी भी ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग्स हुई हैं, जितना भी चीज़ें कुछ बिगड़ी हैं, है ना, उसको लेकर के भी टेंशन मुझे नज़र आ रही है आप दोनों के बीच में। देखिए, आप फ्रस्ट्रेट ज़रूर हैं, दिल दिमाग में बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि फ्रस्ट्रेशन से होकर के गुज़र रही हैं, फ्रस्ट्रेट होकर के गुज़र रही हैं चीज़ें। लाइफ को एक सही वे में लेके जाना वो ज़्यादा अच्छा है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, सही वे में और सही तरीके से लेकर के जाना ये काफ़ी ज़्यादा कंपलसरी मुझे नज़र आ रहा है। देखिए, यहाँ पे मुझे ये भी फील हो रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो भी है ना, जैसा भी है, थोड़ा सा एक सही वे में, एक होता है ना कि सही वे में जो है ना, यहाँ पे आ, सही वे में आगे लेके जाना या सही तरीके से चीज़ों को समझना, आपको समझना, है ना, वो एनर्जी मुझे नज़र आ रही है। यहाँ पे दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो प्यार, वो मोहब्बत धीरे धीरे ही आगे बढ़ रही है, या आपके पार्टनर का एक तरीके से इन और आउट करना, आपको मैरिज का कमिटमेंट ना देना, या आपके ऊपर इतना बर्डन डाल देना, आपको ब्लेम करना, ये चीज़ें आपको कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा परेशान कर रही हैं। हालांकि आप अपने आप को चेंज करना चाह रहे हो, देखो इस रिलेशनशिप के लिए मैनेज तो करना चाहते हो, कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करने का आपका भी मन है, कहीं ना कहीं कॉम्प्रोमाइज़ करने का सीन आपका भी बन रहा है, लेकिन ये जो सीन है, ये जो कॉम्प्रोमाइज़ की एनर्जी आ रही है यहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ चीज़ों को तो दिखा रही है ना। यहाँ रिलेशनशिप यही दिखा रहा है, यही बता रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो होना चाहिए वो बेहतर होना चाहिए, ठीक है। मुझे यहाँ पे आ, यही दिख रहा है कि आपके पार्टनर को आपका जो साथ है वो काफ़ी ज़्यादा चाहिए, काफ़ी ज़्यादा, और काफ़ी ज़्यादा जो है एक होता है ना कि इमोशनल कनेक्शन भी होना चाहिए, दिल से कनेक्शन होना चाहिए, दिल ही दिल में जो है प्यार भरी बातें होनी चाहिए, प्यार भरी चीज़ें होनी चाहिए, ठीक। आप चाहते हो ये, लेकिन ये आपके पार्टनर जो है ना यहाँ पे आपको वो दे नहीं पा रहे, जिसकी वजह से और ज़्यादा एनजाइटी और स्ट्रेस होता हुआ दिख रहा है। आप अपनी लाइफ में कहीं ना कहीं खुश नहीं हो, भले ही आप अपना वर्क कर रहे हो, जॉब कर रहे हो या पैशनेट होने की कोशिश कर रहे हो, लेकिन अंदर से जो दिल है ना काफ़ी अकेला है, काफ़ी अकेला। माइंड बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में जा रहा है और स्ट्रेसफुल लाइफ हो रही है, स्ट्रेस में चलता हुआ दिख रहा है, ये सारी चीज़ें काफ़ी स्ट्रेस में हैं, है ना। तो वो चीज़ें मुझे काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रही है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा चीज़ें ऐसी हैं जो कि अनएक्सपेक्ट तरीके से, अनएक्सपेक्टेड वे में जो है ना आपके तरफ आती हुई दिख रही हैं, ठीक है। सो वो एनर्जी मुझे काफ़ी ज़्यादा नज़र आ रही है। चलिए देखते हैं कि इस रिलेशनशिप में आगे क्या होने वाला है। प्लीज़ मुझे गाइड करें डिवाइन, इस रिलेशनशिप में आगे क्या होने वाला है। सो प्लीज़ मुझे गाइड करें। ओके, the empress की एनर्जी है, ace of pentacles, okay, justice, okay, two of swords, okay, the world, King of swords. Okay, bottom of the deck है यहाँ पे three of pentacles. Okay, so मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है आपके कार्ड्स में कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में आगे क्या होने वाला है। तो आगे देखिए कुछ ऐसी सिचुएशंस आएंगी, कुछ ऐसी घड़ियाँ आएंगी जिसकी वजह से आपको अपने पार्टनर के साथ थोड़ा सा रहने में प्रॉब्लम होगी, थोड़ी सी दिक्कत आएगी, थोड़ी सी ऐसी एनर्जी ऐसी आ रही है कि यस रिलेशनशिप को एक तरीके से सही वे में लेके जाना थोड़ा सा क्रिटिकल हो सकता है, थोड़ी सी इश्यूज़ हो सकते हैं। आगे दिख रहा है कि कन्फ्यूज़न जो है यहाँ पे है, ठीक है, कन्फ्यूज़न है और uh, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि कन्फ्यूज़न इतनी ज़्यादा है कि आ, क्या करे क्या ना करे, कैसे करे कैसे ना करे, है ना। इन्हीं सारी चीज़ों में जो है ये पर्सन को कन्फ्यूज़न बनी हुई है। इस पर्सन की कन्फ्यूज़न काफ़ी क्लियर वे में दिख रही है कि ऐसी ये जो पर्सन है ना आपके चाहते हैं कि फटाफट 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 करके जो भी चीज़ें हैं बैलेंस हो जाए, है ना। तो यहाँ पे दिख रहा है कि पर्सन पैशनेट बहुत ज़्यादा हैं आपके तरफ, आपके तरफ आने के लिए, या कहें तो द एम्प्रेस की एनर्जी है। ये जो पर्सन है आपके आ, मतलब एक होता है ना कि इक्वल गिव एंड टेक करना या आपको तवज्जो देना, आपकी फीलिंग्स या आपके इमोशंस को जानना, है ना, वो एनर्जी मुझे फील हो रही है। सो yes, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो प्यार, वो मोहब्बत, है ना, काफ़ी क्लियर दिख रहा है। और यहाँ एक न्यू बिगनिंग दिख रही है, ठीक है, मुझे यहाँ पे एक न्यू बिगनिंग दिख रही है और एक न्यू बिगनिंग को जो है ना ये पर्सन जो है ना यहाँ पे आ, मतलब आ, आ, ये कर रहे हैं, मैनिफेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। यहाँ पे एक न्यू बिगनिंग को मैनिफेस्ट कर रहे हैं और यहाँ पे ये भी दिख रहा है जैसे ये जो पर्सन है किंग ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी है, सो यस ये जो पर्सन है ना आपके आपके तरफ आने की चाहत में है, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर आपकी तरफ आने की चाहत में है। और मुझे जहाँ तक दिख रहा है कि देखिए ये पर्सन जो भी करेंगे, जैसा भी करेंगे, एक होता है ना कि हाँ डिसीज़न लेकर के आगे आपके साथ जस्टिस ही होगा, आपको जस्टिस मिलेगा, ठीक है। आपको टेंशन लेने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि यहाँ पे जस्टिस की एनर्जी आ रही है, जस्टिस मिलता हुआ दिख रहा है मुझे। यहाँ की एनर्जी दिख रही है कि जस्टिस मिल रहा है और जस्टिस यहाँ पे ये पर्सन देंगे आपको, सो टेंशन लेने की ऐसी कोई बात है नहीं, ठीक है। सो ओवरऑल अगर रीडिंग में हम देखें ना तो यहाँ पे मुझे काफ़ी ज़्यादा क्लियर मैसेज मिल रहा है कि आपके पार्टनर आपको जो है जस्टिस देंगे, आपके साथ इक्वल गिव एंड टेक करेंगे, है ना, और रिलेशनशिप को आगे ले जाने में आपकी हेल्प करेंगे, ठीक है। सो एक न्यू बिगनिंग होगी, आपको टेंशन नहीं लेना है, बहुत ज़्यादा क्लियर है कि न्यू बिगनिंग होगी ही होगी, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे। आई होप रीडिंग आपके साथ रेजोनेट की होगी। रेजोनेट की है आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और अगर आप मुझसे पर्सनल tarot रीडिंग लेना चाहते हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में नंबर अवेलेबल है, ठीक है। मिलते हैं फिर आपसे दूसरी रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye and take care.